So hello everyone, welcome back to my channel Achiever Education. आज हम लोग देखने वाले हैं बच्चों की class 10th English bihar board के लिए most VVI important objective questions का पार्ट नंबर 17 लेकर आए हैं दोस्तों, ठीक है। तो आपसे एक ही रिक्वेस्ट है कि आप वीडियो को शुरू से लेकर अंतिम तक देखें, बीच में स्किप नहीं करें, आगे पीछे ना बढ़ाएं दोस्तों। और वो सभी पार्ट आपका छूट गया है तो पहले वो पार्ट देख लीजिए, उसके बाद आप पार्ट नंबर 17 देखिएगा, ठीक है। आइए हम लोग एक अच्छी शुरुआत करते हैं। तो पहला नंबर क्वेश्चंस में क्या लिखा गया है, पहला नंबर क्वेश्चंस यही बोल रहा है इन दिस लेसन, ठीक है, in this lesson the author gives us his views on Indian and कौन सिविलाइजेशन, ठीक है। तो ये किसका हो जाएगा दोस्तों, कल्चर एंड सिविलाइजेशन के बारे में बोल रहा है, ठीक है, culture and civilization. In this lesson, यह, यह, यह पाठ में, गत पाठ में दोस्तों, ऑथर गिव्स, ऑथर जो है लेखक देता है views of Indian culture and civilization के तौर पर, ठीक है, Indian culture, culture and civilization, ठीक है। चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चंस और ये दूसरा नंबर क्वेश्चंस की ओर हम लोग आते हैं दोस्तों। इट इज द फीलिंग, क्या लिखा गया है, it is the feeling of belonging to one fill in the blanks that is so special about Indian culture. यानी दूसरा का सही उत्तर क्या हो जाएगा, बी नंबर हो जाएगा ग्रुप, ठीक है। It is the feeling of belonging to one group that is so special about Indian culture. दूसरा का सही उत्तर बी नंबर आपका ऑप्शन सही है दोस्तों, ठीक है। तो बहुत सारे स्टूडेंट्स कमेंट कर रहे थे कि भैया इसका PDF कहाँ से डाउनलोड करें, ठीक है, कैसे डाउनलोड करें, कैसे पढ़े, कैसे मॉडल पेपर ले, वो तमाम चीज़ें, विजिट कैसे करें वेबसाइट। तो आपको गूगल क्रोम ब्राउजर आप कहीं भी सर्च कर सकते हो दोस्तों, Achiever Education आप सर्च कीजिए, वहां पर इसका वेबसाइट है W W dot the Achiever Education dot com करके, फिर आपको क्लिक करना है, विजिट करना है दोस्तों, ओपन हो जाएगा। फिर आपको class-10th में चले जाना है। class-10th में चले जाने के बाद वहां आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस मिलेगा, सब्जेक्टिव मिलेगा, Notes मिलेगा, मॉडल पेपर मिलेगा, वो तमाम चीजें उपलब्ध है दोस्तों जो आपको चाहिए, जो प्रत्येक स्टूडेंट खोजते हैं और उनको ये मिलता भी है दोस्तों, वो यहाँ पर सब कुछ उपलब्ध है, ठीक है। तो आप ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस में चले जाइएगा, क्योंकि अभी हम लोग ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस देख रहे हैं दोस्तों, ठीक है। फिर ऑब्जेक्टिव में जाने के बाद आपको इंग्लिश Subject में चले जाना है, फिर वहाँ वो तमाम वीडियो 17-18 सेट, वहाँ पर 25-30 सेट अपनी सब कुछ उपलब्ध है दोस्तों, जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट में स्टडी आप कीजिए, एक भी रुपया आपको देने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है, ठीक है।
तो ये जो वीडियो है ना दोस्तों, वो पूरे अंग्रेजी किताब English class 10th, ठीक है, वो हर एक चैप्टर से VVI important objective questions और आपके ग्रामर पोर्शन दोनों को कंबाइन करके यह बनाया गया 10 क्वेश्चंस का सेट रहता है दोस्तों, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये सब क्वेश्चंस है। इसी से क्वेश्चंस आएगा दोस्तों, इससे बाहर तो क्वेश्चंस नाम ही नहीं लेना है, नाम ही आएगा, आएगा ही नहीं दोस्तों, ठीक है। चलिए हम लोग तीसरा और थर्ड क्वेश्चंस की ओर चलते हैं। Indian have shown the power to make fill in the blanks changes and be becoming used to new situations. तो तीसरा का सही उत्तर क्या हो जाएगा? बी नंबर हो जाएगा। क्या बोल रहा है? Indian have shown the power to make little changes and the becoming used to new situations, ठीक है, नया हालत दोस्तों, ठीक है। चलिए हम लोग चौथे क्वेश्चंस की ओर चलते हैं। आप लोग पहले एक बार वीडियो को शुरू से अंत तक देखें ही, आप देखिएगा ही, लेकिन आप फिर से इसे 5 से 6 बार इसे PDF लेके पढ़िए तभी तभी आपको पूर्ण रूप से समझ में आएगा, पूरा समझ में आएगा, तभी आप अगले साल 2022 बोर्ड एग्जाम्स में 90 प्लस नंबर लाइएगा दोस्तों, 95 नंबर्स लाइएगा। ये सब जो ऑब्जेक्टिव देख रहे हैं आपको 60 क्वेश्चंस ऑब्जेक्टिव पूछेगा, उसमें 60 में आपको 50 बनाना है और आसानी से आप बना के भी लाइएगा दोस्तों। लेकिन आप वीडियो को पूरा देखिए, 5 से 6 बार PDF लेके पढ़िए, वो तमाम वीडियो जो उपलब्ध है उसको पूरा देखना है दोस्तों, ठीक है। हम लोग 30 सेट देखेंगे, 30 पार्ट देखेंगे दोस्तों, लगभग 300 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस का सेट, और जरूरत पड़ा तो और देखेंगे दोस्तों। फिर हम लोग अनदर Subject को लाएंगे, ऑब्जेक्टिव कंप्लीट हो जाएगा, फिर हम लोग सब्जेक्टिव क्वेश्चंस देखेंगे दोस्तों। आप मॉडल पेपर भी यहां से डाउनलोड करके पढ़िए, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट में, एक भी रुपया देने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है। Polythene bag has been written by, चौथा नंबर क्वेश्चंस, तो पॉलीथीन बैग ये किनके द्वारा लिखा गया? तो दुर्गा प्रसाद पंडा के द्वारा, ठीक है। Polythene bag has been written by, A number option इसका सही है, चौथा का ऑप्शन नंबर ए सही है दोस्तों, ठीक है। चलिए हम लोग पांचवा क्वेश्चंस की ओर चलते हैं। पांचवा नंबर क्वेश्चंस में क्या लिखा गया है? The feeling of hurt has been compared to, the feeling of hurt has been compared to, तो पांचवा का सही उत्तर ए नंबर आपका ए गार्बेज बिन हो जाएगा, ठीक है, ए गार्बेज बिन हो जाएगा दोस्तों। A feel, the feeling of hurt has been compared to a garbage bin. चलिए हम लोग छठा क्वेश्चंस, अब जो है दोस्तों 5 क्वेश्चंस आपके literature book class 10th panorama book से आता है और 10 क्वेश्चंस आपका ये इंग्लिश ग्रामर ट्रांसलेशन से आता है दोस्तों। दोनों को कंबाइन करके जोड़ कर यह 10 क्वेश्चंस का सेट बनाया जाता है, जिसमें 5-6 क्वेश्चंस लिटरेचर, 4 से 5 ये रहता है, नहीं तो 5 से 5 रहता है दोस्तों, नहीं तो 4-6 का कंबाइन रहता है। इस तरह का आपको उपलब्ध यहाँ कराया जाता है, एक भी क्वेश्चन छूटेगा नहीं, ना एक क्वेश्चन बाहर से आएगा, ठीक है। चलिए हम लोग छठे क्वेश्चंस, गोल्ड, गोल्ड जो है ना वो कौन सा नाउन है? तो छठा का सही उत्तर क्या हो जाएगा? ए नंबर हो जाएगा, प्रॉपर नाउन है दोस्तों। क्या है?
गोल्ड जो है वो प्रॉपर नाउन है दोस्तों, ठीक है। चलिए हम लोग सातवां क्वेश्चंस की ओर चलते हैं। सेवंथ नंबर क्वेश्चंस क्या लिखा है, क्लास। क्लास जो है ना वो कौन सा नाउन है? तो सतवां का सही उत्तर क्या हो जाएगा, सी नंबर काउंटेबल नाउन है दोस्तों। क्लास जो है ना वो काउंटेबल नाउन है, ठीक है। चलिए हम लोग आठवें क्वेश्चंस की ओर चलते हैं। माई सेल्फ, मी सेल्फ जो है ना वो कौन सा प्रोनाउन है दोस्तों, ठीक है। तो आठवां का सही उत्तर बी नंबर हो जाएगा, रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन है। कौन सा प्रोनाउन, रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन, ठीक है। तो दोस्तों आप लोग ना टेलीग्राम से भी जुड़ जाइए, ठीक है। वहां पर आपको जुड़ने से क्या फायदा मिलेगा, वहां पर आपको जुड़ने से हर एक प्रकार का most VVI important objective questions, परीक्षा से जानकारी, updates, news, PDF, website link, app link, quiz होते रहता है, क्वेश्चन आंसर हर एक प्रकार का वहाँ अपडेट्स मिलते रहेगा दोस्तों, चाहे वो डेली क्लास से रिलेटेड हो, न्यूज से रिलेटेड हो, आपका एग्जाम से रिलेटेड हो, वो सभी कुछ वहाँ पर उपलब्ध है। तो आपके फ़ोन में यदि टेलीग्राम ऐप्स है तो वहाँ पर आप सर्च कीजिए Achiever Education, नहीं है तो आप प्ले स्टोर पर उसे डाउनलोड कर लीजिए दोस्तों। उसके बाद आप सर्च कीजिए Achiever Education और वहाँ से ज्वाइन हो जाइए और वहाँ मुफ्त में सब कुछ फ्री ऑफ कॉस्ट में पाइए। बहुत सारे स्टूडेंट्स ज्वाइन भी हो गए हैं और आनंद उठा रहे हैं, लाभ उठा रहे हैं दोस्तों, माला माल हो रहे हैं, ठीक है। नौवां नंबर क्वेश्चन क्या बोल रहा है, टीचर। टीचर जो है ना वो कौन सा जेंडर है, ठीक है। तो नौवां का सही उत्तर डी नंबर हो जाएगा आपका, कॉमन जेंडर है, ठीक है। टीचर जो है वो कॉमन जेंडर है दोस्तों, मैस्कुलिन भी होता है और ये फेमिनिन जेंडर को मिलाकर कॉमन जेंडर टीचर बोला जाता है दोस्तों, ठीक है। चलिए हम लोग दसवां क्वेश्चन और ये लास्ट क्वेश्चन का सेट अंतिमा क्वेश्चन है दोस्तों, टेंथ क्वेश्चन, ठीक है। Anil's father is a teacher, Anil's father is a teacher, तो ये कौन सा केस है, यानी कौन सा कारक है, ठीक है। तो दसवां का सही उत्तर ए नंबर हो जाएगा, पॉजिटिव केस है दोस्तों अनिल्स, ठीक है, पॉजिटिव केस, ठीक है। दसवां का ए नंबर ऑप्शन आपका सही है दोस्तों। आप लोग सी आंसर से यहाँ क्लिक कीजिएगा ना तो सभी का आंसर आपको मालूम चल जाएगा, ठीक है। देखिए हम लोग क्लिक कर रहे हैं और सभी का आंसर देखिए यहाँ पर उपलब्ध है, जो कि आप फ्री ऑफ कॉस्ट में आसानी से पढ़िए, वेबसाइट से पाँच बार छः बार पढ़ के एक बार आप वीडियो को शुरू से अंत तक देखें ही, फिर इसे चार से पाँच बार इसके PDF लेकर पढ़िए। अंग्रेजी है दोस्तों, इंग्लिश है, तभी आपको पूर्ण रूप से समझ में आएगा, पूरा समझ में आएगा। ऐसे आपको आधा अधूरा एक बार पढ़िएगा तो आप भूल जाइएगा ना, तो आप पाँच से छः बार पढ़िए ना PDF लेके, तभी आपको याद होगा। एक बार आप वीडियो देख लीजिए तो आपको ट्वेंटी थर्टी परसेंट ही समझ में आया, लेकिन अब आपको हंड्रेड परसेंट समझ में आना है, पूर्ण समझ में आना है, पूरा याद कर लेना है, रट्टा मार लेना है, याद कर लेना है दोस्तों, तो आपको पाँच से छः बार पढ़ना ही होगा PDF लेके। तो आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद। तो ये कैसा लगा ये वीडियो आप बताइए कमेंट सेक्शन में मुझे, ठीक है। फिर मिलते हैं आपसे अगले वाले वीडियो में।